Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे BRONCHODILATOR DRUGS के बारे में। तो हम उनके सबसे पहले BASIC USE के बारे में जानेंगे, फिर सीखेंगे कि किस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है, मतलब कि उनका वर्किंग, उनकी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में सीखेंगे और उनके अलग-अलग EXAMPLE और उनका फार्माकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन हम सीखेंगे ये लेक्चर के अंदर। तो हम फार्माकोलॉजिकल स्टडी कर रहे हैं अलग-अलग ड्रग्स की जो अपने फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऊपर, मतलब कि drug acting on a respiratory system. तो उसके अंदर जो हमारा आज का टॉपिक है वो है BRONCHODILATOR DRUGS. तो शुरू करते हैं डिटेल में और जानते हैं ये मेडिकेशंस के बारे में डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS का एंड्रॉयड एप्लीकेशन की जो गूगल प्ले स्टोर पे है, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी आपको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए ब्रोंकोडायलेटर्स के बारे में। तो ब्रोंकोडायलेटर्स ऐसे टाइप के मेडिकेशन है कि जो हमारे ब्रीथिंग को काफ़ी इजी बना देते हैं by relaxing the muscles in our lungs. और जो हमारा एयरवेज है कि जो हमारा पाथवे है पूरा एयर का, कि जो हमारे नज़ल रूट से लेकर लंग्स तक जो हमारी एयर पहुंचती है जब हम ब्रीथिंग करते हैं, तो उसको काफ़ी वाइड कर देते हैं, जिसके कारण इजी हो जाता है ब्रीथिंग करना। तो जब अलग-अलग डिसीज कंडीशन हो जाती है रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड, तो उसमें कई बार जो ये ब्रोंकाई होती है कि समझो कि ये इस तरह से उसका नॉर्मल डायमीटर है, तो डिसीज कंडीशन के अंदर वहाँ पे क्या हो जाता है, उसका डायमीटर काफ़ी छोटा हो जाता है। मतलब कि ये कंडीशन हम कहें तो ये रिलैक्स कंडीशन है, नॉर्मल कंडीशन। बट जब कोई रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पे ये रिलैक्स होने की बजाय हो जाता है काफ़ी नैरो। तो जब आप ब्रोंकोडायलेटर्स मेडिसिन्स पेशेंट को देते हैं तो ये नैरो हुआ ब्रोंकाई है वो फिर से हो जाता है वाइड। तो ये कंडीशन फिर से रिवर्स हो जाएगी। तो रिलैक्स मतलब कि डायलेट करने का काम करेगी कि यहाँ के जो मसल्स है कि जो हमारी ब्रोंकाई को बनाते हैं, तो ब्रोंकाई को बनाने वाले जो मसल्स होते हैं उनको करेगा ये मेडिकेशन रिलैक्स, जिसके कारण फिर से जो नैरो हुआ ये पाथवे है, नैरो हुआ ये एयरवे है, फिर से हो जाएगा काफ़ी वाइड और इजीली एयर जो है वो आपके लंग्स तक पहुंचेगी, जिससे हम दूसरे वर्ड में कहेंगे तो आपकी ब्रीथिंग काफ़ी हो जाती है इजी। तो ये मेडिकेशन काफ़ी पॉपुलर है कि जब किसी को एयरवे काफ़ी नैरो हो जाता है तो they are often use to treat long term conditions where the airway becomes the narrow and inflame. कि अस्थमा और सीओपीडी के पेशेंट के हम सिम्टम्स देखते हैं तो अस्थमा में क्या होता है कि जो ब्रोंकाइज होती है वो उनका इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है, वो नैरो हो जाती है और पेशेंट को डिफ़िकल्टी होती है ब्रीथिंग के अंदर। तो जब आप ब्रोंकोडायलेटर्स देते हैं तो नैरो हुई ये ब्रोंकाई हो जाती है वाइड, मतलब कि जो कॉन्ट्रैक्शंस जैसा हो जाता था वो नैरो हो जाता था, वो अब होगा रिलैक्स होगा एज वेल एज डायलेट हो जाएगा, जिसके कारण ये मेडिकेशंस क्या करती है, हमारी ब्रोंकाई को डायलेट करने का काम करती है, जिसके कारण उनका नाम बनता है ब्रोंको डायलेटर्स। और वाइडली यूज़ किए जाते हैं सीओपीडी मतलब कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज और अस्थमा के ट्रीटमेंट के अंदर। और उनके हम अलग अलग डोजेस फॉर्म देखें फार्मास्यूटिकली तो उनके टैबलेट भी अवेलेबल है, कैप्सूल भी अवेलेबल है मार्केट के अंदर, और उनके इनहेलर्स वगैरह भी अवेलेबल होते कि जो पेशेंट वाइडली यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ब्रोंकोडायलेटर्स के EXAMPLE की जो फार्माकोलॉजिकली बीटा टू सिम्पैथोमाइमेटिक्स क्लास के मेडिसिन है, जैसे कि सालब्यूटामॉल है, टर्ब्यूटालिन है, बेम्ब्यूटेरॉल, साल्मेटेरॉल है, फॉर्मोटेरॉल एंड एफेड्रिन। तो ये सभी मेडिकेशंस को हम ब्रोंको डायलेटर्स कहेंगे because ये हमारी जो ब्रोंकाई है उसको करते हैं डायलेट। तो यहाँ पे उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशन देखिए कि जीएसके का आप देख सकते हैं 200 डोजेज वाला ये वेंटोलिन इनहेलर कि जिसके अंदर मेन मेडिसिन है ये साल्ब्यूटामॉल। उसी तरह से आप ये इंजेक्शन देखिए तो जिसके अंदर है मेडिकेशन टर्ब्यूटालिन 1 मिलीग्राम पर एमएल उसका डोजेस और ये आर एक्स ओनली रहते हैं, मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन के अंदर रहता है ये टर्ब्यूटालिन।
उसी तरह से ये सालब्यूटामोल सल्फेट की जो रोटा कैप्स आप देख सकते हैं जिसकी स्ट्रेंथ है 200 माइक्रोग्राम, और ये काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है अस्थालिन करके कि जो सिप्ला मैन्युफैक्चर करती है, और ये है उसके कैप्सूल। तो यहाँ पे आपने अलग अलग डोजेस फॉर्म देख लिया कि ये कैप्सूल डोजेस फॉर्म है, ये वाला इंजेक्शन आपने देखा, और ये इनहेलर आप देख सकते हैं कि जो इनहेलेशन के लिए स्पेशली ये प्रोडक्ट डिज़ाइन किया है। तो ये ब्रोंकोडायलेटर्स अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं और हमारी ब्रोंकाई को डायलेट करते हैं। तो उसका डिटेल हम देखें तो बीटा टू अगेनिस्ट आगे दो अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड हो जाते हैं। एक ऐसे कि जो लॉन्ग एक्टिंग है, काफ़ी लॉन्ग टाइम तक उसकी इफेक्ट रहती है, जैसे कि साल्मेटेरॉल है, फॉर्मोटेरॉल है, आरफोर आरफॉर्मोटेरॉल, carmoterol, olodaterol, indacaterol and short acting की जिनकी इफेक्ट थोड़ी शॉर्ट टाइम के लिए होती है, that are salbutamol, terbutaline, levalbuterol, pirbuterol, isoetharine, bitolterol, fenoterol and procaterol. तो यहाँ पे देखिए फॉर्मोटेरॉल एंड उसके साथ बुडेनोसाइड का इन्हेलर कि जिसके अंदर लिखा है कि इन्हेलर विथ डोज काउंटर, कि ये आपको कितने डोज आपके डिलीवर हुए वो भी काउंट करके देती है ये डिवाइस। तो ये भी मैन्युफैक्चर करती है सिप्ला, और इसमें लिखा है कि टोटल 120 मीटर डोज आपको दिए जाते हैं। तो जब किसी को अस्थमा का प्रॉब्लम होता है कि जिसको हम दमा की बीमारी कहते हैं, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज, तो उस वक्त ये इन्हेलर्स काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होते हैं ट्रीटमेंट के लिए। फिर दूसरा पॉपुलर क्लास है इसी क्लास के मेडिकेशन की जो ब्रोंकोडायलेटर्स के अंदर they are methyl xanthines derivative, जैसे कि थियोफाइलिन है, एमिनोफाइलिन है, कोलाइन थियोफाइलिनेट है। तो आप देख सकते हैं कफ सिरप अवेलेबल है ये कोलाइन थियोफाइलिनेट और टर्ब्यूटालिन दोनों कॉम्बिनेशन में है। उसी तरह से ये एमिनोफाइलिन के intramuscular as well as intravenous, intramuscular और साथों साथ इंट्रावेनस इंजेक्शंस अवेलेबल है। फिर ये डेरीफाइलिन जो आप देख सकते हैं कि जो सबसे पॉपुलर एक ब्रांड है डेरीफाइलिन की, जिसके अंदर सस्टेन रिलीज टैबलेट है इटोफाइलिन एंड थियोफाइलिन, तो दोनों कॉम्बिनेशन में है यहाँ पे, और वो अपनी काफ़ी पावरफुल ब्रोंकोडायलेटर एक्शन देता है कि जब ये कॉम्बिनेशन में यूज़ होता है डेरीफाइलिन फिर हाइड्रोक्सी इथाइल थियोफाइलिन है, डॉक्सोफाइलिन है, theophylline ethanolate and piperazine and etofylline. तो ये पावरफुल ब्रोंकोडायलेटर्स के तौर पे काम करते हैं कि जब किसी के सिम्टम्स काफ़ी सीवियर हो जाते हैं, काफ़ी डिफ़िकल्टी हो रही है ब्रीथिंग के अंदर और इमरजेंसी के अंदर समझे कि उसका ब्रोंकाई डायलेट करने करके उसका ब्रीथिंग हमें नॉर्मल करवाना है, तो उस वक्त ये ब्रोंकोडायलेटर्स काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होते हैं। फिर इसी क्लास के मेडिकेशन में हम तीसरा EXAMPLE देखें तो वो है एंटीकोलिनर्जिक्स, जैसे कि इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड है, टायोट्रोपियम ब्रोमाइड। तो ये दोनों की आप यहाँ पे इन्हेलर्स देख सकते हैं कि टायोट्रोपियम ब्रोमाइड का ये इन्हेलर कि जिसकी स्ट्रेंथ है नाइन माइक्रोग्राम और यहाँ पे इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड का भी इन्हेलर अवेलेबल है। तो ये दोनों इन्हेलर या फिर नेबुलाइज़र के फॉर्म में अवेलेबल है और जब किसी को अस्थमा के क्रॉनिक अटैक्स होते हैं, सीओपीडी के क्रॉनिक अटैक्स होते हैं, तो उस वक्त उनको प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो ब्रोंकोडायलेटर्स के हम BASIC USE समझे तो breathing difficulties due to the blockage of and narrowing of a respiratory tract. जैसे कि ये वाला आप साइड देखिए कि नॉर्मल लंग है, तो ये नॉर्मल लाइनिंग से आपके लंग्स के अंदर ब्रोंकाइज वगैरह के और नॉर्मल अमाउंट ऑफ म्यूकस भी देख सकते हैं एंड मसल्स यहाँ पे रिलैक्स है। बट जब किसी को अस्थमा जैसा होता है, सीओपीडी है, तो उस वक्त ये मसल काफ़ी टाइट हो जाते हैं और उनका कंस्ट्रिक्शन हमें देखने को मिलता है। उसी तरह से लाइनिंग स्वेलन हो जाती है, मतलब कि वहाँ पे इन्फ्लेमेशन और म्यूकस भी एनहांस होता है, जिसके कारण आप देखो तो ये हमारा मेन ये डायमीटर आप देखो तो काफ़ी नैरो हो गया है, ये काफ़ी नैरो दिख रहा है और ये आप देखो तो काफ़ी डायलेट है। तो जब किसी को इस टाइप के प्रॉब्लम से और हम ब्रोंकोडायलेटर्स देते हैं तो नैरो में से ये कंडीशन फिर से नॉर्मल की ओर हो जाती है और फिर से आपकी ब्रोंकाई डायलेट होके नॉर्मल होती है और वो अपना रेगुलर तरीके से अपना एयर जो है वो पास करवाता है और ब्रीथिंग की जो डिफ़िकल्टी थी वो ट्रीट हो जाती है। तो ये प्रॉब्लम्स होते हैं अस्थमा के अंदर, फिर क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ के अंदर की जिसको हम सीओपीडी कहते हैं। एलर्जिक रिएक्शंस के कारण भी कई बार लोगों को ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी हो जाती है, तो उस वक्त भी ब्रोंकोडायलेटर्स लेने से उनको काफ़ी राहत मिलती है और आसानी से ब्रीथिंग कर पाते हैं। फिर related conditions that cause breathing problem, तो ऐसे दूसरे कंडीशन की जिसके अंदर आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक का इन्फेक्शन होता है और मेन सिम्टम जब हो जाता है breathing difficulty due to the blockage and narrowing of respiratory tract, तो उस वक्त फर्स्ट चॉइस बनते हैं BRONCHODILATOR DRUGS.
तो उनका वर्किंग आप समझिए तो they they are the medications that open, मतलब कि डायलेट करते हैं एयरवेज को। कि जैसे मैंने अभी आपको समझाया कि ये मेडिकेशन का मेन प्राइमरी काम ही है डायलेशन करवाना। किसका डायलेशन करवाते हैं? तो ये हमारे एयरवेज का। तो एयरवेज मतलब कि हमारी ब्रोंकियल ट्यूब्स की जो एयर को हमारे लंग्स तक पहुंचाने का काम करती कि लंग्स के आखिरी यूनिट तक हवा को ले जाने का काम, एयर को ले जाने का काम करते हैं ये ब्रोंकियल ट्यूब्स। तो उनको डायलेट करके ये मेडिकेशन अपनी इफेक्ट देते हैं एंड रिलैक्स करते हैं ब्रोंकियल मसल्स को कि जो काफ़ी टाइट हो जाते हैं उनको रिलैक्स करके जो ब्रीथिंग डिफ़िकल्टीज़ को क्योर करते हैं, जिसके कारण पर्सन जो है वो काफ़ी इजी और बेटर ब्रीथ कर पाता है। तो ये देखिए आप नॉर्मल कि ये मसल्स और लाइनिंग, जब किसी को अस्थमा का ट्रिगर होता है तो ये मसल्स लाइनिंग तो है ही, बट ये डायमीटर के ऊपर आप फोकस करिए तो ये डायमीटर यहाँ पे कम हो चुका है, मतलब कि ये ब्रोंकाइज जो है ब्रोंकियल ट्यूब हो गई आपकी नैरो। जब ब्रोंकोडायलेटर देते हैं तो मसल यहाँ पे रिलैक्स हो गए और फिर से इसका डायमीटर इंक्रीज होने से ब्रीथिंग काफ़ी आसान हो जाती है। तो इस तरह से ये अपना काम करते हैं ब्रोंकोडायलेटर्स कि जो कंस्ट्रिक हो गई, टाइट हो गई जो ब्रोंकाई ट्यूब्स को फिर से डायलेट एंड रिलैक्स करने का काम करती है। तो उनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हम समझे तो ये क्या करते हैं, तो यहाँ पे ये वाला सेंटेंस आप देखें तो ये टारगेट करते हैं बीटा टू रिसेप्टर को। तो bronchodilators include the targeting the beta receptor which is G protein couple receptors in the lung airways. तो बीटा एगोनिस्ट के तौर पे ये अपना काम करते हैं, जैसे कि थियोफाइलिन है, इटोफाइलिन है, एंटीकोलिनर्जिक्स वगैरह है। तो जो पहले कंस्ट्रक्शन था, कॉन्ट्रैक्शन था, उसको करवाते हैं रिलैक्स। तो स्मूथ मसल्स के जो सेल थे जो पहले कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन में थे, तो अब वो हो जाते हैं रिलैक्स। तो when the beta two receptor is activated, the smooth muscles of the airway become the relax. So after use them, patient experience better airflow for a period of time. कि जब तक मेडिसिन की इफेक्ट रहती है तब तक जो पर्सन है वो काफ़ी बेटर फील करता है ब्रीथिंग करने में, और जब उसकी अच्छे से ट्रीटमेंट हो जाती है तो उसके बाद अपना नॉर्मल वो ब्रीथिंग करने लग जाता है। तो ये है ब्रोंकोडायलेटर्स के मैकेनिज्म।
उनके कॉन्ट्रा इंडिकेशन समझे देखें तो कौन से पेशेंट ब्रोंकोडायलेटर्स को यूज़ ना करे। तो ऐसे पेशेंट की जिनको थायराइड का प्रॉब्लम है, हाइपर थायराइडिज्म है कि जिनकी थायराइड ग्लैंड जो है वो ओवर एक्टिव है, तो हाइपर थायराइडिज्म के पेशेंट उसको यूज़ ना करें। उसी तरह से दूसरे पेशेंट जैसे कि जिनको ग्लूकोमा का प्रॉब्लम है, ऑक्यूलर हाइपरटेंशन का प्रॉब्लम जिसके कारण ऑप्टिक नर्व ऑलरेडी डैमेज है या फिर डैमेज होने की कगार पे है, तो वो लोग ये ब्रोंकोडायलेटर्स को यूज़ ना करें। फिर जिनको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम है, हाइपोकैलेमिया है, सीजर्स आते हैं बार बार, हार्ट फेलियर है, हाइपरटेंशन मतलब कि ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज रहता है, अरिथमिया मतलब कि इरेगुलर हार्ट बीट से, और कोरोनरी आर्टरी डिसीज, मतलब कि ये चार डिसीज पे आप नज़र मारेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के रिलेटेड डिसीज़ है। तो जिनको सीवीएस रिलेटेड प्रॉब्लम है वो ब्रोंकोडायलेटर्स को अवॉइड करें। फिर जिनको ग्लूकोमा है, डायबिटीज़, हाइपोकैलेमिया, सीजर, वो भी ये ब्रोंकोडायलेटर्स को यूज़ ना करें। साइड इफ़ेक्ट्स हम देखें तो ट्रेम्बलिंग होता है पर्टिकुलरली इन द हैंड्स. फिर हेडेक जैसा फील करता है पर्सन कि काफ़ी उसको हेडेक जैसा लगता है। फिर अ ड्राई माउथ, ये एक बहुत कॉमन और पॉपुलर SIDE EFFECT है ये मेडिकेशन की कि ड्राई माउथ करवाते हैं ये, कि जब आप इस टाइप के मेडिकेशंस इनहेलेशन से लेते हैं या फिर टैबलेट डोजेस फॉर्म से लेते हैं या फिर कैप्सूल या फिर उनके इंजेक्शन आपको देते हैं, तो उसके बाद पर्सन को ड्राई माउथ या फिर ड्राई थ्रॉट जैसा फील होता है। Suddenly noticeable heart beats, palpitations जैसा होता है कि हार्ट बीट्स जो है वो आपके नोटिस किए जाते हैं, ऐसे हो जाते हैं, मतलब कि कई बार हार्ट बीट्स इंक्रीज भी होते हैं, मसल्स क्रैम्प्स होता है, कफ होता है, नोजिया वॉमिटिंग भी पर्सन फील करता है, एंड सम केसेस डायरिया, कुछ लोगों को डायरिया जैसा भी होता है, कफिंग सा भी होता है आपको जब ये ब्रोंकोडायलेटर्स आप यूज़ करते हैं। तो ये था हमारा special lecture about the bronchodilators. तो PHARMAROCKS का STUDY MATERIAL है वो आप एक्सेस करिए PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। वीडियो को ज़रूर से लाइक करिए, कमेंट करिए एंड वैल्यूएबल सजेशंस दे सकते हैं आप। ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, ये वाला व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है। एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best. तो ज़रूर से डाउनलोड करिए ऐप और एक्सेस करिए study material, test series and video lecture.